नमस्कार, मैं प्रांशी राठौर और आप देख रहे हैं NEXT9NEWS। Congress पार्टी अब भारत जोड़ो यात्रा के बाद अहम रणनीतियां बनाने में जुट चुकी है। कांग्रेस से पूर्व अध्यक्ष और वायनाड से सांसद राहुल गांधी की भारत जोड़ो यात्रा के बाद अब कांग्रेस पार्टी की अहम रणनीतियां धीरे-धीरे सामने आ रही हैं। पार्टी महासचिव जयराम रमेश ने साफ तौर पर कहा था कि भारत जोड़ो यात्रा के बाद कांग्रेस पार्टी महागठबंधन की तरफ बढ़ेगी। अब ऐसे में देखा जाए तो महागठबंधन की तैयारियां लगभग शुरू होती हुई नजर आ रही हैं, क्योंकि आपको बता दें कि हाल ही में विपक्षी दलों के साथ बैठक बुलाई है कांग्रेस से नए अध्यक्ष mallikarjun kharge ने। जहां एक तरफ संसद बजट सत्र चल रहा है, वहीं दूसरी ही तरफ देखा जाए तो mallikarjun kharge ने, आ, सदन कक्ष में एक अहम बैठक बुला ली है। दरअसल आपको बता दें कि आज संसद बजट सत्र के पहले चरण का आखिरी दिन है और राज्यसभा को 13 मार्च तक स्थगित कर दिया गया है। लेकिन इस बीच यही देखने को मिला कि संसद भवन में किस तरीके से हिंडनबर्ग की जो रिपोर्ट सामने आई गौतम अडानी को लेकर, उसके बाद से लगातार जेपीसी की मांग की जा रही है। बीजेपी लगातार निशाने पर बनी हुई है। mallikarjun kharge लगातार पीएम नरेंद्र मोदी पर निशाना साधते हुए नजर आए हैं, तो वहीं राहुल गांधी भी। और इसी बीच यहां पर समान विचारधारा वाले विपक्षी दलों के साथ mallikarjun kharge ने एक अहम बैठक बुला ली है। अंदरूनी सूत्रों की माने तो यहाँ पर तमाम बड़े-बड़े दावे किए जा रहे हैं। दावे ये भी किए गए हैं कि इस बैठक में सदन की रणनीति तय करने को लेकर भी चर्चा होने वाली है। संसद में जिस तरीके से जेपीसी को लेकर मांग जारी है, तो वहीं mallikarjun kharge यहाँ पर अहम रणनीतियां बनाने के लिए भी तैयार हो चुके हैं। इस बैठक में समाजवादी पार्टी से प्रमुख महासचिव के पद पर प्रोफेसर रामगोपाल वर्मा भी शामिल हुए हैं, तो वहीं तमाम विपक्षी दलों के बड़े-बड़े नेता भी। अब देखना यही दिलचस्प होगा कि वाकई में यहाँ पर महागठबंधन देखने को मिलेगा, क्योंकि अपना दल कमेरावादी से पल्लवी पटेल ने भी यही बात कही कि अखिलेश यादव और राहुल गांधी यहाँ पर अगर महागठबंधन कर लेते हैं तो बहुत ही अच्छी बात होगी और भारत जोड़ो यात्रा का इफेक्ट साल 2024 में जरूर देखने को मिलेगा। अब देखना होगा कि mallikarjun kharge ने जो बैठक बुलाई है उस बैठक में यहाँ पर क्या कुछ अहम रणनीतियां होती हैं, क्योंकि साल 2024 में लोकसभा चुनाव होंगे और इस साल 2023 में 9 राज्यों में विधानसभा चुनाव होने जा रहे हैं। और इन चुनाव के लिए दक्षिण भारत की जिम्मेदारी राहुल गांधी को सौंपी गई है और उत्तर भारत की जिम्मेदारी प्रियंका गांधी वाड्रा को। देखना होगा कि mallikarjun kharge की इस अहम बैठक के नतीजे क्या कुछ निकलते हैं। फिलहाल हमारी इस रिपोर्ट में इतना ही। बाकी की तमाम अपडेट्स के लिए आप देखते रहिए NEXT9NEWS।